हम देखेंगे कि sequencing problems इस type के questions का हम कैसे solve किया जाता है और इनके बीच में कैसे dealing होती है वो देखेंगे यह TYBSC में समझाया जाता है या फिर उसके syllabus का है तो इसको मैं आपको एक example से समझाओंगा नमस्कार दोस्तों आप देख रहे है SK Classes Welcome to my channel तो मान लो आपके पास कुछ books पड़ी हुई है book 1, book 2, book 3 and book 4 सब वो चार books है और यह चारो books जो है वो soft copy में है मतलब क्या आप उसको screen पे देख सकते हो इसका मतलब क्या आप उसको computer में देख सकते हो या फिर अपने mobile में देख सक तो आप basically आपको दो चीज़ करनी पड़ीगी first of all आपको उसको print मारना पड़ेगा और जैसी print मारोंगे और उसके बाद उसको binding करानी पड़ीगी binding से क्या होगा कि वो support होगा और long term sustain होगा book 1 जो है आपको उसको basically सबसे पहले print मारना होगा print मारने के लिए आपको machine लगेगी इस टाइप के problems में मैं आपको two machine के लिए बताऊँगा जो भी हम deal करेंगे फिलाल वो हम करेंगे two type machines में जिसमें सिर्फ दो machine का involvement होगा तो मान लो मेरा एक machine है A उस machine का जो काम है वो क्या करेगा आपके पास जो भी book है उसको print मारेगा और जो machine दूसरी है उसको मैं कहूँग बी इस बुक का इस machine का क्या काम है कि जो भी book A से हमें मिलीगी जो भी print होके मिलीगी उसको इसे करना होगा binding और यह कौन करेगा machine B काम करेगा तो basically आपके पास चार book है चार book है मतलब क्या आपके पास चार jobs है इसको मैं basically refer करूँगा job 1, job 2, job 3 and job 4 इसका मतलब क्या आपके प job ले लिए आपके पास 5 books है उन सब को print मारना है as well as binding करना है तो यह आपके पास jobs हो गए ठीक है और इस तरफ से जाएंगे तो jobs और नीचे की तरफ देखेंगे तो यह हमारी कहलाईगी machines ठीक है आपके पास 2 machine है ठीक है guys अब मैं आपके कुछ terms लिख रहा हूँ जैसे कि मैं लिख दिया 5 1 2 3 8 कुछ भी ले लेते है 8 10 9 10 7 6 अब इसका मतलब क्या जैसे कि आपके पास जो book है ठीक है book 1 जिसे कह रहे है उसको job 1 से नाम आ जाता है तो book 1 जो भी है आपके पास उसको सबसे पहले आपको print मारना है और print मारने के लिए आपको machine A के पास भेजना होगा जैस लेगा तब जाके वो book 1 है वो print होगी और print होने के बाद जब आप उसको binding के लिए भेजोंगे तो कम से कम वो 8 घंटे लेगा इसका मतलब यह है similarly 1 का मतलब यह है कि जब आपके पास job 2 है जो आपके पास जो book 2 है जो soft copy में है उसको जब आप printing के लिए machine A के पास भेजोंगे तो कम से कम एक घंटा लेगा और जैसे ही वो book print कर लेगा एक घंटे बाद आप उसको machine B के पास भेजोंगे तो 9 घंटे लेगा ठीक है उसी तरह यह सब time periods दे रखे है कि कैसे हमें इसे करना है तो basically इसमें सवाल यह उठता है कि हमें कौन सा job को पहले करना चाहिए such that आपका पूरा जो काम है पूरी books print मारनी कम से कम समय में हो जाए minimum time में आपको पूरी book है पूरा jobs जो आपको दिये 5 जो jobs है पांच जो jobs को कम से कम time में execute करना है तो वो इस टाइप की problems में हम देखने वाले है इसे कुछ rules होते है solve करने के कुछ methods होते है तो सबसे पहला में method जो आता ह है उसका नाम है Johnson's algorithm इसे कुछ steps है अगर आप steps follow करोंगे तो basically हम उसके निकाल सकते है कि कौन सा सबसे कम time लेगा लब जिसे कहते हैं हम minimum total elapsed time ठीक है उसकी मद्द से हम find out कर सकते है कि हमें कितना time लगेगा कितना कम से कम time लगेगा कि मैं सारे jobs या फिस सारे books को print as well as binding कर सकू ठीक है तो next video में हम देखेंगे कि इन types की problems को कैसे solve किया जाए या फिर इनके deal कैसे किया जाए कैसे हम निकाले क्या करना पड़ता है हमें निकालना पड़ता है optimal sequence इसका मतलब क्या होता है गाईस इसका मतलब यह होता है ऐसा sequence बताओ जो सबसे पहले execute किया जाए जिससे हमार मेरे पास two machine है तो हम three machine के लिए इस टाप की problems को solve कर सकते है उस पर भी मैं वीडियो बनाऊगा तब तक के लिए good bye जे हिंद्र